लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें।
आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BB news में। आज 25 अक्टूबर, आइए जानते हैं आज की बड़ी खबरें। यूजीसी ने अपने एडमिट कार्ड की डेट का किया ऐलान। सोशल मीडिया में वायरल हुई आयुष्मान खुराना की मौत की अफवाह। सचिन को पीछे छोड़ वनडे के किंग बने विराट कोहली। मीटू कैंपेन को लेकर मोदी सरकार का बड़ा फैसला। कच्चे तेल के नरम पड़ने से पेट्रोल डीजल हुआ सस्ता। डॉलर के मुकाबले 34 पैसे मजबूत हुआ रुपया। सनी लियोनी के खिलाफ भड़की पद्मावत जैसी चिंगारी। नए अवतार में लॉन्च हुई सेंट्रो कार। सपना चौधरी का वीडियो हुआ वायरल। 45 साल की हुई सलमान की भाभी। इंडिया वर्सेस वेस्टइंडीज में सेकेंड ओडीआई में विंडीज के शाई होप ने वनडे में रचा इतिहास। दूसरी बार उद्योगपति के पक्ष में खड़े दिखे पीएम मोदी। लॉन्च होते ही कुछ ही सेकंड में बिके OnePlus T के सारे फ़ोन। इंदौर एयरपोर्ट पर पकड़े गए 6 किलो सोने के बिस्किट। कांग्रेस ने अपने सभी 40 सीटों के लिए अपने उम्मीदवारों के नामों का किया ऐलान। आइए जानते हैं सभी खबरें विस्तार में। यूजीसी ने अपने नेट एडमिट कार्ड की तारीख का किया ऐलान। यूजीसी नेट एडमिट कार्ड 19 नवंबर को जारी कर दिया जाएगा। यूजीसी नेट परीक्षा 8 दिसंबर से 22 दिसंबर तक आयोजित की जाएगी। उम्मीदवार नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। नेट परीक्षा की नई तारीख जल्दी जारी कर दी जाएगी। यूजीसी नेट परीक्षा 18 दिसंबर से 22 दिसंबर तक आयोजित की जाएगी। यूजीसी नेट एग्जाम 2 शिफ्टों में होगी। पहली शिफ्ट 9:30 बजे से 1 बजे तक और दूसरी शिफ्ट 2:30 बजे से शाम 6 बजे तक रहेगी। आप UGC NET admit card download करने के लिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। सोशल मीडिया में आयुष्मान खुराना की मौत की अफवाह हुई वायरल। बॉलीवुड एक्टर आयुष्मान खुराना और तान्या मल्होत्रा की फिल्म बधाई हो बॉक्स ऑफिस पर काफ़ी धूम मचा रही है। बधाई हो की टीम रैपिड फायर सेशन से गुजरना पड़ा। रैपिड फायर में टीम के एक्टर और एक्ट्रेस ने कई रोचक सवालों के जवाब दिए। जिंदगी से जुड़ी एक अफवाह के सवाल पर अभिनेता आयुष्मान खुराना ने यह कहकर चौंका दिया कि 2014 में स्विट्जरलैंड में उनकी मौत की अफवाह उड़ाई गई थी। तब फिल्म बेवकूफियां की शूटिंग चल रही। सचिन को पीछे छोड़ वनडे के किंग बने विराट कोहली। कोहली ने बनाए 5 धमाकेदार रिकॉर्ड। टीम इंडिया वेस्टइंडीज के खिलाफ दूसरे वनडे में विराट कोहली ने ऐसा इतिहास रच दिया जिसका सभी को बेसब्री से इंतजार था। उन्होंने वनडे क्रिकेट में सबसे तेज 10,000 रन बना लिए। वो वनडे में सबसे तेज 10,000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए। यह रिकॉर्ड सचिन तेंदुलकर ने 259 पारियों में अपने नाम किया था। मीटू कैंपेन को लेकर मोदी सरकार का बड़ा ऐलान। मीटू अभियान के तहत पिछले दिनों में यौन उत्पीड़न के कई मामले सामने आए हैं। इन्हीं मामलों पर कार्रवाई करने के लिए केंद्र की मोदी सरकार ने ग्रुप ऑफ मिनिस्टर का गठन किया है। इस समिति की अगुवाई गृह मंत्री राजनाथ सिंह करेंगे। ये ग्रुप ऑफ मिनिस्टर 3 महीने के अंदर ये बताएगा कि आखिर किस तरह महिलाओं के कार्यस्थल पर होने कार्यस्थल पर होने वाले यौन उत्पीड़न के मामलों की कमी लाई जाए। कच्चे तेल के नरम पड़ने से पेट्रोल डीजल हुआ सस्ता। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल की कीमतों में गिरावट आई है। सऊदी अरब की तरफ से कहा गया है कि जरूरत पड़ने पर वह कच्चे तेल की आपूर्ति करने के लिए बड़ा कदम उठाएगा। पेट्रोल और डीजल की बढ़ती कीमतों में कटौती का सिलसिला सातवें दिन भी जारी है। बुधवार को अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में नरमी आने के बाद घरेलू स्तर पर ईंधन की कीमतों में बुधवार को लगातार सातवें दिन पेट्रोल और डीजल सस्ता हुआ। ANI के मुताबिक दिल्ली में पेट्रोल 9 पैसे और डीजल में 9 पैसे की कटौती आई है। डॉलर के मुकाबले 24 पैसे मजबूत हुआ रुपया। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कच्चे तेल की कीमत में गिरावट आई है। इस गिरावट का सीधा फायदा रुपयों में मजबूती के तौर पर देखने को मिल रहा है। इससे पहले मंगलवार को रुपया डॉलर के मुकाबले कमजोर हुआ था। इस कारोबारी हफ्ते के तीसरे दिन रुपये ने डॉलर के मुकाबले मजबूती शुरुआत की है। बुधवार को रुपया एक डॉलर के मुकाबले 34 पैसे मजबूत हुआ। इस मजबूती के साथ यह 73.23 के स्तर पर खुलने में कामयाब हुआ। मंगलवार को एक डॉलर के मुकाबले रुपया 73.57 के स्तर पर बंद हुआ। सनी लियोन के खिलाफ भड़की पद्मावत जैसी चिंगारी। संजय लीला भंसाली की फिल्म पद्मावत को लेकर दीपिका पादुकोण के खिलाफ हुए विरोध प्रदर्शन तो आपको याद होंगे। अब कुछ वैसे ही विरोध का सामना सनी लियोन को करना पड़ रहा है, जो दक्षिण भारतीय भाषाओं में बन रही फिल्म वीरामा देवी में माइथोलॉजिकल किरदार निभा रही है। बेंगलुरु में सनी की इस फिल्म पर बैन लगने की मांग को लेकर तगड़े प्रदर्शन किए जा रहे हैं। वीरामा देवी में सनी लियोन एक वॉरियर क्वीन का रोल निभा रही है। प्रदर्शनकारियों इसे भारतीय संस्कृति के विरुद्ध बता रहे हैं। सनी का 3 नवंबर को बेंगलुरु में एक कॉन्सर्ट होने वाला है। इसी के चलते सनी के खिलाफ प्रदर्शन बढ़ गए हैं। नए अवतार में लॉन्च हुई सेंट्रो कार, कीमत 3.89 से लेकर 5.40 लाख रुपए। हुंडई ने मंगलवार को अपनी चर्चित हैचबैक सेंट्रो को नए अवतार में लॉन्च कर दिया। नई सेंट्रो में 4 सिलेंडर एवं 1.1 लीटर पेट्रोल इंजन। पहली बार कंपनी एंट्री केवल कार में MMT और फैक्ट्री फिटेड CNG वाले विकल्प दे रही है। इस कार की एक्स शोरूम कीमत 3.89 से 5.45 लाख रुपए है। कंपनी को नई सेंट्रो के लिए 23,500 बुकिंग मिल चुकी है। सपना चौधरी का एक वीडियो सोशल मीडिया में काफी वायरल हो रहा है। सपना चौधरी का जलवा पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री से लेकर हरियाणवी फिल्म से चलता आ रहा है। भोजपुरी फिल्मों से लेकर बॉलीवुड में भी वह अपना किस्मत आजमा रही है। साथ ही साथ स्टेज शो के लिए जरिए सपना चौधरी दर्शकों का जमकर मनोरंजन कर रही है। हाल ही में सपना चौधरी ने बिहार के मधेपुरा जिले में शानदार डांस परफॉर्मेंस दी और अपनी अदाओं से ऑडियंस की वाहवाही लूटी। सपना चौधरी के फैन क्लब ने इस इवेंट के कई वीडियो जारी किए हैं। इस खास वीडियो में सपना अपने सबसे पॉपुलर गाने तेरी अखिया का ओ काजल पर धमाकेदार परफॉर्मेंस दे रही है। इसे देखकर दर्शक भी झूमने पर मजबूर हो गए हैं।
अगर आप भी लेने वाले हैं कार और बाइक तो यह खबर पहले जरूर देख लें। देश में बढ़ते प्रदूषण को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने वाहन कंपनियों को अल्टीमेट दे दिया है। अगर आप भी कार बाइक खरीदने वाले हैं तो उससे पहले सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को एक बार जरूर देख लें। कोर्ट ने दो टूक कर दिया है कि अप्रैल 2020 के बाद इस देश में सिर्फ BS6 मानक वाली गाड़ियां ही बनेगी। दरअसल क्लीन फ्यूल के इस्तेमाल को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को बड़ा फैसला दिया। फैसले के तहत अप्रैल 2020 के बाद बिकने वाली सभी गाड़ियों को BS6 मानक होना जरूरी है, वरना उनका रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। फिलहाल गाड़ियों में भारत स्टेज 4 मानक वाले दुपहिया वाहन और चार पहिया वाहन ही बिक रहे हैं। 45 साल की हुई सलमान की भाभी बॉलीवुड की मुन्नी मलाइका अरोरा का जलवा अभी भी जारी है। मलाइका भले ही फिल्मों में न दिखती हो, लेकिन उन्हें लाइमलाइट में रहना अच्छे से आता है। मलाइका अपनी हॉटनेस के लिए जानी जाती हैं। मलाइका अरोरा अब 45 साल की हो गई हैं। 23 अगस्त को उन्होंने अपना 45वां जन्मदिन मनाया है। 45 साल की मलाइका पर उम्र का कोई असर नहीं हो रहा है। दिनों दिन वो और खूबसूरत होती जा रही हैं। सोशल मीडिया में आए दिन वो तस्वीरें शेयर करती हैं। खान खानदान की एक्स बहू मलाइका अरोरा अक्सर अपनी बोल्ड अंदाज के लिए जानी जाती हैं। मलाइका अब भी बॉलीवुड की कई एक्ट्रेस को हॉटनेस के मामले में टक्कर देती नजर आती हैं। इंडिया वर्सेस वेस्टइंडीज के सेकेंड ODI में विंडीज के शाई ने वनडे क्रिकेट में रचा इतिहास। इस मैच से शाई होप ने खुद का नाम रिकॉर्ड बुक में वेरी वेरी स्पेशल कैटेगरी में दर्ज करा लिया है। इस रिकॉर्ड के बाद अगर शाई होप को एक बार को टाई मैन करार दिया जाए तो यह गलत कहना नहीं हो। विशाखापट्टनम में भारत और विंडीज के बीच खेले गए दूसरे डे वनडे मुकाबले के बाद अगर चर्चा कोहली के विराट कारनामों की हो रही हो तो विंडीज के खिलाड़ी भी अपने ओर से कोई कसर बाकी नहीं छोड़ रहे हैं। दूसरी बार उद्योगपति के पक्ष में खड़े दिखे पीएम मोदी, बोले उद्योग व्यापार की आलोचनाओं की संस्कृति से सहमत नहीं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी देश के उद्योग जगत के पक्ष में एक बार फिर से अपना मजबूत समर्थन दर्शाते हुए बुधवार को कहा कि उद्योग व्यापार की आलोचना करने की संस्कृति में उनका विश्वास नहीं है। पीएम मोदी ने कहा, उनका मानना है कि उद्योग जगत अपना कारोबार के साथ साथ उल्लेखनीय सामाजिक कार्य भी कर रहा है। उन्होंने यह भी इच्छा जताई कि देश के नागरिक न केवल ईमानदारी से कर अदा करें बल्कि सामाजिक बदलाव के लिए भी अपनी तरफ से थोड़ा योगदान करें। बहुप्रतीक्षित प्रीमियर स्मार्टफोन OnePlus 3 के लॉन्च इवेंट में अनलॉक the speed के लिए इनवाइट वाउचर की 17 अक्टूबर सुबह 10 बजे OnePlus 3 की बिक्री शुरू हुई। नई दिल्ली के इंदिरा गांधी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के KDW stadium में 30 अक्टूबर को होने वाले इस इवेंट का फैंस में इतना ज़बरदस्त क्रेज है कि इनवाइट वाउचर की कुछ ही सेकंड में आउट ऑफ स्टॉक हो गए। सेल लाइव होते ही तमाम प्रयासों के बावजूद भी कुछ प्रशंसकों की कार्ट में इनवाइट वाउचर शामिल नहीं हो सके। इंदौर एयरपोर्ट पर 4 यात्रियों से मिले 6 किलो सोने की बिस्किट, इसकी कीमत लगभग 2 करोड़ बताई जा रही है। जी हां, इंदौर के विमानतल पर मुंबई से आए एयर इंडिया के विमान में सवार 4 यात्रियों के पास 6 किलो सोने के बिस्किट मिले हैं। इसकी कीमत करीब 2 करोड़ रुपए है। डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू इंटेलिजेंस की विशेष टीम ने इस मामले में 2 लोगों को गिरफ्तार किया। यह सोना 100-100 ग्राम के बिस्किट के रूप में है। बताया जा रहा है कि यह सोना गल्फ देश के स्मगलिंग कर भारत लाया गया। जांच में यह भी सामने आया है कि पुरुष यात्री फर्जी आईडी के आधार पर सफर कर रहा था। मामले में रात तक एयरपोर्ट पर ही चारों को पूछताछ की जा रही है। कांग्रेस ने अपने सभी 40 सीटों के लिए उम्मीदवारों के नामों का किया ऐलान। कांग्रेस ने बुधवार को मिजोरम विधानसभा के लिए अपने सभी 40 सीटों के उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। मुख्यमंत्री ललनथलवा को चंपई और सेरपिच 2 सीटों से टिकट मिला है। 2013 में उन्होंने सेरपिच और हारगोतुर्जो से चुनाव लड़ा था और दोनों ही पर जीत हासिल की थी। मिजोरम में 28 नवंबर को मतदान होना है। नतीजे 11 दिसंबर को आएंगे।